हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipes में आप सभी का स्वागत है। अगर हमारे चैनल पे आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए। चलिए हम शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipe में आज हम बनाएंगे बंगाली छेना सजाने वाला क्रीम जैसा खोया। तो क्रीम जैसा खोया बनाने के लिए सबसे पहले हमें दूध लेना है फुल फैट। तो गैस ऑन किया है, ऊपर कढ़ाई रखा है हमने गैस के ऊपर। उसके बाद में हमने एक लीटर फुल फैट दूध लिया है। ये हमारा पतीले में दो लीटर दूध है, हमने एक लीटर इसमें ऐड कर दिया। इसको हम उबाला दे देंगे। ये उबला हुआ दूध है पहले से भी। उसके बाद में हमने दोबारा उबाला दे दिया है। अब इसको हम थिक करेंगे, मतलब हम इसको गाढ़ा करेंगे। उसके बाद में ये देखिए साइडों से जो मलाई जम जाती है इसको बीच में करते रहते हैं। उसके बाद में हम शुगर ऐड करते हैं। ये दो चम्मच शुगर, वजन में तीस ग्राम शुगर है हमारा, इसमें हमने तीस ग्राम तक शुगर ऐड कर दिया। ये दो चम्मच में, ये चम्मच भी हमारा टेबल स्पून ही है, जितना टेबल स्पून में आता है उतना इसमें चम्मच में आता है। तो उसके बाद में ये हमने एक गिलास में थोड़ा पानी लेके आधा चम्मच से कम ही हमने कॉर्नफ्लोर लिया है, जो इसमें अच्छी तरह घोल लिया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा ऐड कर देंगे दूध में, जिससे वो हमारा जो क्रीम बनता है, खोए जैसा क्रीम बनता है, वो बिल्कुल प्लेन बनता है। इसमें दाना बिल्कुल नहीं पड़ सकता। ये कॉर्नफ्लोर बिल्कुल कम ही लगाना चाहिए, ज़्यादा लगाने से इसमें लेस पड़ जाता है दूध में, इसलिए बिल्कुल हमने आधा चम्मच से कम ही लगाया है इसमें। और अच्छी तरह इसको पकाते रहेंगे, इसकी स्टार्च भी, भी अच्छी तरह पक जाएगी। उसके बाद में ये साइडों से हम साफ़ करते रहेंगे और थोड़ी देर में ये गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। अभी तो ये पक रहा है, उसके पहले हम थोड़ा सा इसमें इलायची पाउडर ऐड कर देते हैं। इलायची पीसा हुआ, छोटी इलायची इसमें हम ऐड कर देते हैं। ये शुगर में हमने मिलाकर पीसा हुआ है, तो ये हम ऐड कर देंगे। ये स्वादिष्ट, इसको जो है दूध में ऐड करने से ये बहुत स्वादिष्ट बन जाता है और करते करते तो वो ये दूध को बिल्कुल स्वादिष्ट बना देता है। जो हमारा खोया या क्रीम बन के तैयार होता है वो बहुत स्वादिष्ट बना के तैयार होता है। इसलिए इलायची पाउडर हमें दूध में ऐड करना चाहिए। उसके बाद में ये देखिए बिल्कुल ये गाढ़ा होने लगा है। ये देखिए बिल्कुल हमारा जो क्रीम जैसा खोया बन के तैयार होगा, बिल्कुल प्लेन होगा। ये देखिए इसमें दाने बिल्कुल नहीं है, बस यही वजह है इसमें कॉर्नफ्लोर थोड़ा सा ज़रूर लगाना चाहिए, हल्का लगाना चाहिए। अगर ज़्यादा लगा दिया तो इसमें लेस पड़ जाते हैं, फिर अच्छी तरह ये चिपकते रहता है। उसके बाद में हमने थोड़ा सा इसमें घी ऐड किया है।
वन टेबल स्पून हमने घी ऐड कर दिया है। अब इसको हम अच्छी तरह गाढ़ा कर लेंगे। बहुत ज़्यादा गाढ़ा करने की ज़रूरत भी नहीं होती है। अब ये हमारा जो है रबड़ी क्रीम जो है तैयार हो गया है। बंगाली छेने वाला क्रीम जो है हमारा बिल्कुल ये तैयार हो गया है। इस तरह का खोआ बिल्कुल क्रीम जैसा बनाना पड़ता है। तो ये क्रीम जैसा तभी बनता है, इसमें कॉर्नफ्लोर सबसे ज़रूरी होता है। कोई हलवाई बताए ना बताए, लेकिन इसमें कॉर्नफ्लोर ज़रूरी होता है। क्यों? अगर हमारा दूध भी कभी पुराना हुआ तो दाने लाजमी पड़ जाते हैं। इसलिए हमने पहले हाफ चम्मच से थोड़ा कम ही इसमें कॉर्नफ्लोर लगाया और गाढ़ा कर लिया था। उसके बाद में ये ठंडा करके हमने ये प्लेट में निकाल दिया, डोंगे में निकाल दिया है। इसको बिल्कुल साफ़ करके हम डोंगे में निकाल दिए हैं। उसके बाद में ये हम रख देंगे फ्रिज में। तो ये हमारा फ्रिज में रख दिया। उसके बाद में हम दोबारा लेके आए हैं। ये देखिए ठंडा हो चुका है। इसके जो ऊपर होता है, जब ये ठंडा होता है तो उसको सिकरी जी जम जाती है। उसके पहले हम यह करते हैं, छाननी से निकाल देते हैं। ये बारीक छाननी आपके पास हो तो उससे आप निकाल दीजिए, जिससे थोड़ा सा सिकरी या ऊपर जम जाती है वो बिल्कुल सेफ हो जाएगी। ये देखिए इस छाननी से हमने निकाल लिया है और ये बहुत प्लेन क्रीम हमारा क्रीम जैसा खोया बनके तैयार हो गया। उसके बाद में ये देखिए इसको हम मैश कर देंगे दोबारा, अच्छी तरह इसको हम मैश कर देंगे हाथों से। ये देखिए बिल्कुल हमारा क्रीम जैसा खोया बनके तैयार हो गया। इसमें हमने थोड़ा सा रोज़ सेंस भी लगा देंगे, जिससे ये क्रीम बहुत स्वाद होता है। और क्रीम में ये जो हमारा खोया क्रीम जैसा बना है, इसमें मिठा बहुत कम ऐड करना चाहिए। हमने एक केजी दूध में हमने सिर्फ 30 ग्राम शुगर ऐड किया है, जिससे हल्का सा मिठास होता है। क्रीम में ज़्यादा मिठास नहीं चाहिए, क्योंकि छेना हो या गुलाब जामुन के ऊपर लगाना हो तो वो मीठा काफ़ी होता है। इसमें ज़्यादा मीठा कर देते तो खाया नहीं जाता, इसलिए हमने क्रीम में जो है मीठा बहुत कम ऐड किया है। उसके बाद में ये हम चम्मच से गुलाब जामुन के ऊपर ही क्रीम लगा के दिखाते हैं। इस तरह आप किसी भी डिज़ाइन में लगा सकते हैं, जैसे आपको डिज़ाइन बनाना हो उस डिज़ाइन का ये क्रीम बिल्कुल तैयार है, जैसे मर्जी डिज़ाइन का लगा सकते हो आप। ये क्रीम हमारा जो है बंगाली छेना सजाने के लिए गुलाब जामुन की गुलाब जामुन भी सजा सकते हो, बीच में चीर के भर भी सकते हो। ऐसा क्रीम हमारा ये बन चुका है। इस तरह ये देखिए हम गुलाब जामुन के ऊपर हम फूल जैसा पत्तियां बना देंगे। तो इस तरह जो है ये क्रीम बनता है। ये बिल्कुल प्लेन क्रीम है, क्रीम जैसा खोया जो हमने बनाया है बिल्कुल प्लेन है। जहां मर्जी आप क्रीम लगा दीजिए, बिल्कुल हमें निप्पल में भर के फूल बना लीजिए। निप्पल में भी जब छाननी से निकाल देते हैं तो ये बिल्कुल प्लेन हो जाता है, इसमें कोई डरी वगैरह बिल्कुल नहीं रह जाती। तो इस तरह हम फूल बना लेंगे। ये आपको दूसरो छेना भी सजाने के लिए बताते हैं। ये दिया छेना हमने बनाया है, तो इसको भी सजाने के लिए हम आपको बताएं। इस तरह एक चम्मच से लगाते जाते हैं, जिसमें डरिया नहीं होती है, बिल्कुल प्लेन क्रीम होगा तभी हमारा जो छेना बंगाली है तभी सजाया जा सकता है। अगर इसमें कोई डरी वगैरह बारीक भी होगी तो ये सजती नहीं, सही से ये खुरदुरी हो जाती है, अच्छी तरह बनती नहीं हमारे फूल। इस तरह जो है हम दिया जैसा हम क्रीम लगा देंगे। ये देखिए, ये दिया जैसा हमने छेना बनाया है। ये हम आपको अगला वीडियो दिया जैसा छेने की देंगे। इस तरह जो है हमने ये क्रीम लगा दिया। इस तरह चीर के भर भी सकते हैं। ये गुलाब जामुन है या चमचम है आपका, जो पिंक कलर का चमचम हो या हरा कलर का चमचम हो या कोई कलर का चमचम हो, इस तरह चीर के आप भर सकते हो। गुलाब जामुन, मलाई गुलाब जामुन भी इस तरह आप चीर के ऐड कर सकते हो। बिल्कुल ये क्रीम जैसा खोया बनके तैयार है। इस तरह आप बना सकते हो अपने घर में। और हमें जो है कमेंट में बहुत लोगों ने कहा कि हमें ऐसा खोया, ये कोई सिखाने वाली बात नहीं है। इसमें बस यही होता है, थोड़ा सा हल्का सा कॉर्नफ्लोर लगाया, उसके बाद में इसको गाढ़ा कर लिया। दाने नहीं होने चाहिए, मीठा कम होना चाहिए और बिल्कुल ये नीचे चिपकना नहीं चाहिए। तो हमारा जो है क्रीम जैसा खोया बनके तैयार है। आप भी अपने घर में इस तरह या अपने दुकान में इस तरह बना सकते हो। उसके बाद आपको क्रीम में कलर लगाना, तो आप क्रीम में कलर का कोई भी कलर लगा के आप जो है डिज़ाइन से अपना छेना सजा सकते हो। इस तरह के जो है क्रीम का जो क्रीम हमने बनाया है, अच्छी तरह खोए जैसा हमने क्रीम बना के तैयार किया है। इस तरह में बिल्कुल कोई भी कलर लगा के आप डिज़ाइन कर सकते हो। जैसा भी छेना आपको सजाना है उस तरह का छेना आप सजा के तैयार कर सकते हो। उसके बाद में आप हमारे चैनल पे जाइए तो चैनल पे हमारे जो है अच्छी तरह हर वीडियो छेने की और खोए की हमारी मौजूद है, आप देख सकते हैं।
तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हलवाई वाली वीडियो हमारी आपके पास पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए thank you so much.